बिहार पुलिस की गाड़ियों का एक ऐसा काफिला जिसे देखकर आप इस उलझन में पड़ जाएंगे कि यह बिहार पुलिस की गाड़ियां हैं या टीवी में दिखने वाले लंदन पुलिस की गाड़ी। आप सबसे पहले इस तस्वीर को देखिए और इसमें लाइन से आपको पुलिस की गाड़ियों का एक काफिला दिखाई दे रहा होगा और यह चकाचौंध कर देने वाली गाड़ियां बिहार पुलिस को मिल चुकी हैं। गाड़ी के अंदर ऐसा ऐसा सिस्टम है कि मौजूदा समय में पुलिस वाले उसका इस्तेमाल तक करना नहीं जान के उनका माथा घूम जा रहा है सिस्टम देखकर। गाड़ी में मौजूद उन सारे सिस्टमों को समझने में ही अभी उनको काफी लंबा वक्त लग जाएगा। वाकई में बिहार सरकार ने बिहार पुलिस के लिए जो काम किया है वह बेहतरीन है तथा बिहार पुलिस को गाड़ी को सड़क पर देखकर लगेगा कि यह किसी विदेश की पुलिस का गाड़ी है, क्योंकि अब बिहार पुलिस भी खटारा गाड़ी में नहीं बल्कि उन गाड़ियों में घूमेगी जिन गाड़ियों में मुंबई और दिल्ली की पुलिस घुमा करती है। बिहार सरकार ने एक दर्जन या दो दर्जन गाड़ियों को नहीं खरीदा है, बल्कि एक साथ ही 400 गाड़ियों को खरीद लिया है तथा सिर्फ 400 गाड़ी ही बिहार पुलिस को नहीं दी जाएगी, बल्कि इसके बाद 1200 गाड़ी बिहार सरकार और खरीदने वाली है। मतलब यह है कि मुख्यमंत्री नीतीश कुमार अब बिहार पुलिस को इतना हाईटेक बनाएंगे कि आपको दिल्ली मुंबई के पुलिस वाले याद आने लगेंगे। बाकी अब नमस्कार, मेरा नाम है मोहित कुमार सिंह और आप देख रहे हैं हमारा विशेष कार्यक्रम explainer।
Blood sugar, blood pressure, asthma जैसे जटिल रोगों का इलाज बिना किसी दवा के जड़ से मिटाने के लिए संपर्क करें सुरम प्राकृतिक निरोग धाम और पाए 20 प्रतिशत की छूट। निकुंज पुलिस कॉलोनी, पटना एम्स के पीछे। कॉल करें सात आठ नौ दो सात तीन सात एक दो शून्य पर। सुप्रसिद्ध योग गुरु सत्यजीत कुमार अब आपके शहर पटना में। लाभ न होने पर पैसे वापस।
सबसे पहली जानकारी यह है कि अब आपको पुलिस, एम्बुलेंस या फायर ब्रिगेड को बुलाने के लिए अलग-अलग नंबर याद करने की कोई जरूरत नहीं है, बल्कि अब आज से आपको सिर्फ 112 पर कॉल करना है और आपकी समस्या क्या है उसके बारे में बता देना है। आपको 112 पर कॉल करने पर ही पुलिस, एम्बुलेंस, हर प्रकार की इमरजेंसी सेवा मिल जाएगी। अब किस प्रकार से सेवा मिलेगी तो इसे आप समझिए कि आप बिहार के गोपालगंज जिले के किसी गांव में फंस गए हैं या बिहार के किसी भी जिले के किसी गांव में आप फंसे पड़े हैं, वहां पर आपको मदद चाहिए, वहां पर कुछ लोग आपको मारने के लिए आतुर हैं और आपको चाहिए कि आप पुलिस को जल्द से जल्द बुला ले, तब आपको वहां से सिर्फ 112 पर कॉल करना है। अब आप कॉल करेंगे, तब 112 पर जब आप कॉल करेंगे तो वह कॉल जाएगा कहां? तो इसका मुख्यालय पटना में बना है और वह कॉल सीधे पटना में आएगा। राजधानी पटना में जो इसका मुख्यालय है वहां से एक आदमी आपसे बातचीत करेगा। आप उसको बताएंगे कि हम गोपालगंज जिले के या फलनवा जिले के फलनवा गांव में फंसे हैं, हमको पुलिस की आवश्यकता है और हमारा लोकेशन यह है और यहां पर आप तत्काल पुलिस को भेज दीजिए क्योंकि हमको जरूरत है। और उसके बाद से राजधानी पटना के मुख्यालय से कुछ सेकेंड के अंदर ही आपसे सबसे नजदीक जो पुलिस की गाड़ी होगी, जो पुलिस थाना होगा, उसके पास एक संदेश जाएगा, एक मैसेज जाएगा और उसके बाद आपके लोकेशन पर वह पुलिस की गाड़ी तुरंत पहुंचेगी। बताया जा रहा है कि जो पुलिस की मदद होगी वह 15 मिनट के अंदर आप तक पहुंचेगी। यानी कि आप कॉल करेंगे, राजधानी पटना के मुख्यालय में कॉल आएगी, यहां से संदेश जाएगा और आपके लोकेशन पर तुरंत जो भी वहां पर आसपास पुलिस की गाड़ी मौजूद होगी वह पहुंचेगी। और इसमें बताया जा रहा है कि सिर्फ 15 मिनट का वक्त लगेगा और सरकार इसी उद्देश्य के साथ काम कर रही है, पुलिस विभाग इसी उद्देश्य के साथ काम कर रही है। आप 24 घंटे में कभी भी, यानी कि रात के 12 बजे, 1 बजे, 2 बजे, कभी भी आप 112 पर कॉल कर सकते हैं और आप अपनी समस्या पुलिस मुख्यालय को बताएंगे। यहां से आपको सीधे पुलिस की मदद या एम्बुलेंस की मदद या फायर ब्रिगेड की मदद, किसी भी प्रकार की मदद आपको मिलेगी। अब इसी से जुड़ी हुई एक और जानकारी है कि भागलपुर में पुलिस वालों को 3-4 दिन पहले ही गाड़ी दे दी गई। कहा जा रहा है कि केंद्रीय योजना के तहत उनको गाड़ी मिल गई, लेकिन दिक्कत यह थी कि पुलिस वालों को ट्रेनिंग नहीं दी गई, उनको बताया ही नहीं गया कि इस गाड़ी में क्या-क्या सिस्टम है और जो सिस्टम है अंदर टैबलेट लगा है, जो जीपीएस सिस्टम लगा है, उसका उपयोग कैसे करते हैं। और पुलिस वालों का माथा अब सिस्टम देखकर घूमने लगा, उनको पता ही नहीं कि सिस्टम का उपयोग होता कैसे है। और तमाम सिस्टम होने के बावजूद जो भागलपुर पुलिस के जवान हैं वो अभी भी अपना पुराना वायरलेस ही उपयोग कर रहे हैं, मतलब कि उसी वायरलेस से बातचीत कर रहे हैं। जिस प्रकार से पुरानी गाड़ियों में काम चलता था उसी प्रकार से काम चला रहे हैं, क्योंकि आगे जो बड़ा सा टैबलेट लगा है उस टैबलेट में क्या करना है उनको पता ही नहीं। लेकिन खबर यह है कि सरकार 7000 लोगों को प्रशिक्षित कर रही है, जो इन गाड़ियों को चलाएंगे, इन गाड़ियों की देखरेख करेंगे, जो सारा सिस्टम लगा है उसके बारे में बताएंगे, उसको कैसे चलाना है इसकी जानकारी रखेंगे। और जब 7000 लोगों की ट्रेनिंग पूरी हो जाएगी तब उसके बाद आपको भी लगेगा कि बिहार पुलिस वाकई में लंदन पुलिस की तरह हो गई है। अब जानकारी जो दी जा रही है उसके मुताबिक केवल राजधानी पटना में 100 112 डायल वाली गाड़ियों को रखा गया है, यानी कि जो अत्याधुनिक जो गाड़ियां आई हैं उसमें से 100 गाड़ी तो केवल राजधानी पटना में रखा गया है तथा राजधानी पटना के अलावा हर जिले में 15 से 25 गाड़ी दी जा रही है। यानी कि जिले की जनसंख्या कितनी है, जिले में कितने पुलिस थाने हैं, जिला कितना बड़ा है, उसके अनुसार निर्णय लिया जा रहा है और 15 से 25 गाड़ी हर जिले को मुहैया कराया जा रहा है। यानी कि हर जिले में 15 से 25 गाड़ी यह मौजूद रहेगी जो आपको 24 घंटे मदद देगी। तो फिलहाल यह बिहार सरकार के एक बेहतरीन कदम है और इसकी जितनी तारीफ की जाए उतनी कम है कि बिहार पुलिस अब अत्याधुनिक हो रही है। अत्याधुनिक जो भी सिस्टम है, जो भी आधुनिक जो भी मशीनें हैं, उनकी गाड़ियों में लगाया जा रहा है और इससे कहीं ना कहीं आने वाले वक्त में बिहार पुलिस की छवि भी सुधरेगी और बिहार पुलिस के काम करने का तरीका भी सुधरेगा।
बाकी आपको क्या लगता है, आपको कितनी उम्मीद है, उसे कमेंट बॉक्स में लिखकर बताइए। वीडियो शेयर कीजिए, Facebook पेज को लाइक कीजिए और Youtube पर देख रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। मिलते हैं फिर बहुत जल्द अगले वीडियो में। कैमरे पीछे खड़े हैं पीयूष रसिया और मैं मोहित कुमार सिंह। बहुत बहुत धन्यवाद।